दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ गेहूँ के आटे की नाश्ता की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके आगे समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी सब फेल है। इतना टेस्टी ये बनेगा कि खाते खाते पेट भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा। इतना बढ़िया ये नाश्ता बनता है, एकदम खास्ता ऊपर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो बनाना कैसे है चलिए देख लेते हैं। एक बाउल ले लेंगे, इसमें हम एक कटोरी गेहूँ का आटा डालेंगे। आटा को मैं पहले ही छान ली थी। इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दी और एक चम्मच जितना तेल डाल दी। ये सब डालने के बाद अच्छे से हम मिला लेंगे। थोड़ा सा तेल डालने से एकदम कुरकुरा नाश्ता बनेगा, इसलिए मैं तेल भी थोड़ा सा डाल दी थी। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसका एक बैटर बना के तैयार करूँगी। तो पहले ही बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, नहीं तो इसमें लम्स पड़ सकता है। थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और इस तरीके से जब ये लम्स फ्री बैटर बन जाए तब आप इसमें बाकी का पानी डाल दीजिएगा। और एकदम गाढ़ा भी नहीं बैटर बनाना है और एकदम पतला भी नहीं बनाना है। इस तरीके से पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बना लीजिएगा। और ये देखिए, चम्मच को मैं उल्टा करके दिखा रही हूँ तो इस पर एक लेयर ये बैटर का पड़ रहा है। तो इसी तरीके का आपको बैटर बना लेना है। अब मैं इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ, एक चम्मच तिल डाल रही हूँ और इसमें मैं आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। ये सब डाल के एक बार फिर से बैटर को मिला लेते हैं। अब हम बैटर को साइड में रख देंगे। अभी आप देखिए, मैं दो उबले हुए आलू को क्रम्बल करके रखी हूँ। इसमें मैं एक प्याज बारीक काट के रखी थी, इसको डाल दी और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दी। इसी के साथ एक हरा मिर्च को बारीक काट के रखी थी, उसको भी डाल दी और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल के ये सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेने के बाद अब मैं इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच चाट मसाला डाल रही हूँ। इससे हमारा ये मसाला जो है और भी अच्छा चटपटा और टेस्टी बनेगा। तो ये सबको हम बढ़िया से मिला लिए हैं। अब हम इस मसाले को साइड में रख देते हैं। अब हम कुछ ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं और इसका अभी हम बीच से कट करके निकालेंगे। तो इसका साइड आप हटा दीजिएगा, आप चाहे तो चरखूट भी काट सकते हैं, नहीं तो गिलास या कटोरी से इस तरीके से गोल भी काट के ले सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से गोल काट के सारे ब्रेड को रख लेती हूँ और ये जो साइड वाला है इसका हम ब्रेड क्रम बना लेंगे। तो ये देखिए, मैं कुछ ब्रेड को बीच से काट के निकाल ली गोल। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा केचप लगा लेती हूँ। तो आप चाहे तो टमाटो केचप लगा लीजिए, नहीं तो हरी चटनी, नहीं तो पिज़्ज़ा का जो सॉस आता है वो भी लगा सकते हैं। तो इसके ऊपर रखने के बाद हम चम्मच से बढ़िया से सब पे फैला देते हैं। तो इस तरीके से जब आप नाश्ता बनाइएगा तो एकदम खट्टा मीठा चटपटा नाश्ता बन के तैयार होगा। तो ये देखिए, सारे ब्रेड के ऊपर मैं टमाटो केचप को स्प्रेड कर ली। अब मैं इसके ऊपर ये जो मसाला बना के रखी थी इसको डाल लेती हूँ। तो एक या दो चम्मच जितना इस पर आ जाए उतना आप डाल लीजिए और इसको इस तरीके से डालने के बाद चम्मच से इसको भी आप स्प्रेड कर दीजिए। तो बढ़िया से दबा दबा के इसके ऊपर सेट कर लीजिए।
तो इसी तरीके से सारे ब्रेड के स्लाइस के ऊपर हम मसाले को अच्छे से दबा दबा के सेट करके रख लेंगे। इससे हमारा काम आसान हो जाएगा। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैं कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दी थी। तेल मीडियम गरम हो गया है। तो अब हम एक ये ब्रेड का स्लाइस लेंगे और गेहूँ का आटा का जो हम बैटर बना के रखे थे इसमें हम डिप करेंगे। इस तरीके से दोनों साइड से आप डिप कर लीजिए और इसको आप ज़्यादा देर तक डिप करके नहीं रखिएगा, नहीं तो टूट जाएगा। इसे हम डिप करते ही फ्राई होने के लिए डाल देंगे। तो तेल गरम ही है, इसमें आप फ्राई होने के लिए डाल दीजिए और इसको उलट पलट के दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लीजिए। तो ये देखिए बढ़िया से ये फ्राई हो गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और बाकी का भी नाश्ता इसी तरीके से गेहूँ के आटे के बैटर में हम डिप करके और इसको तेल में फ्राई करके निकाल लेंगे। तो बहुत जल्दी ये नाश्ता बन जाता है और बहुत टेस्टी बनता है। इस तरीके से बैटर में जब हम इसको डिप करके फ्राई करते हैं तो इसमें जो आलू का मसाला डाले थे वो भी नहीं जलेगा और ब्रेड का जो स्लाइस है वो तेल भी ज़्यादा नहीं एब्जॉर्ब करेगा। तो इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म तेल में इसे आप फ्राई नहीं करिएगा, मीडियम गर्म तेल में फ्राई करिएगा और गैस का फ्लेम मीडियम करके ही फ्राई करिएगा, तभी ये एकदम खास्ता नाश्ता बनता है। तो आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया इसके ऊपर कलर आया है, देखने में भी उतना ही बढ़िया है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो इसी तरीके से हम सारे नाश्ते बना के तैयार कर लेंगे। बहुत जल्दी और बहुत बढ़िया नाश्ता बन के तैयार होता है। इसे आप टमाटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत बढ़िया एकदम नया नाश्ता बन के तैयार होगा। तो इस तरीके से आप भी एक बार ज़रूर बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करिएगा।